दोस्तों, जिन अभ्यर्थियों ने ctet का 20 अगस्त को एग्जाम दिया है, ऐसे में काफ़ी अभ्यर्थियों के कमेंट आ रहे हैं कि मैम मेरा इतना नंबर बन रहा है, क्या मैं पास हो पाऊँगा या नहीं हो पाऊँगा और क्या नंबर बढ़ने के कितने चांस हैं। तो इन सब पर जो है हम लोग डिटेल में जानेंगे। काफ़ी अभ्यर्थियों के कमेंट आए हुए हैं, मैम जो next ctet exam होगा वो ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, तो हम सब जो है इस पर डिटेल में जानेंगे। बने रहिएगा आप सभी वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप किए। और दोस्तों नए चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि ctet से रिलेटेड हर ऑथेंटिक अपडेट आपको टाइम पर मिलती रहे। दोस्तों देखिए, सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कि जो अभ्यर्थी 20 अगस्त को एग्जाम दिए उन काफ़ी अभ्यर्थियों के कमेंट आए हुए हैं कि मैम ctet जो है, ctet में जो है हमारे इतने नंबर्स बन रहे हैं, क्या हम जो है क्वालिफाई कर लेंगे। देखिए दोस्तों, जिनका जैसे जनरल में जिनका 90 प्लस है उनका तो कोई डाउट नहीं है। अगर आपके 90 प्लस आ रहे हैं तो आपको किसी डाउट में नहीं रहना है, आप जो है आराम से जो है क्वालिफाई कर लेंगे। बात कर लेंगे 82 वाले यानी ओबीसी एससी एसटी वाले जो कैंडिडेट हैं, 82 प्लस अगर आपका आ रहा है तो दोस्तों आप लोग जो है बेफिक्र रहिए, आप लोग भी क्वालिफाई कर लेंगे। हाँ, जैसे क्या है मैं यहाँ पे बता दूँ, यहाँ पे आपके कुछ अभ्यर्थियों के नंबर जैसे जिनके अगर आप जनरल में हैं आपके 88, 89 आ रहे हैं इस तरह से और 87 से है, मान लीजिए 87, 88, 89 पर आप हैं तो क्या जो है आपके नंबर बढ़ सकते हैं, इस पर हम लोग जानेंगे। जो ओबीसी एससी एसटी कैंडिडेट हैं जैसे जिनका 80 है, 81 है, क्या इनके जो है नंबर बढ़ने के चांस हैं। दोस्तों देखिए, आपने जो आंसर की मिलाई होगी किसी चैनल से या फिर किसी कोचिंग वगैरह से, तो उसके थ्रू आपने मिलाई है, बट जो आपकी आंसर की आएगी ना तो उसमें कुछ ना कुछ आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा 2 से 3 नंबर का। तो अभी जो है जिन अभ्यर्थियों का मैं ये कहूँगी दोस्तों, जिन अभ्यर्थियों का चाहे आप जनरल हो, ओबीसी हो, एससी हो, एसटी हो, जिनका 2 से 3 नंबर में कम लग रहा है और आपका डाउट बना हुआ है कि मैम क्या हम क्वालिफाई कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, तो दोस्तों आप लोग से मैं यही रिक्वेस्ट करूंगी, अभी आप लोग आंसर की का वेट कर लीजिए, क्योंकि जब आंसर की आती है ना तो उसमें आपको 2-3 क्वेश्चन का चेंज देखने को मिलेगा वहाँ पे। तो बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं कि जो मैच करते हैं तो जहाँ उनको डाउट लगता है वो भी जो है काउंट कर लेते हैं, और जहाँ पे एक तरह से डाउट कई कहीं पे जहाँ जहाँ कुछ अभ्यर्थियों के डाउट रहते हैं वो उसको छोड़ देते हैं। तो आपको लेकर के बहुत से अभ्यर्थी इस तरह भी जो है काउंट किए होंगे। लेकिन दोस्तों अभी आप लोग रुकिए, 27 28 अब ज़्यादा दूर नहीं है, 27 28 तक जो है आपके आंसर की आ जाएगी, उसमें आप लोग मैच करिएगा। और जैसे काफ़ी अभ्यर्थियों से गलतियां भी हुई हैं बुकलेट कोड को लेकर के, जो मेन बुकलेट था, बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं जो मेन बुकलेट को उन्होंने अपने omr sheet में नहीं फिल किया है, जबकि जो लैंग्वेज का उनका बुकलेट कोड था उसको फिल कर दिया है। अब मान लीजिए जो मशीन है जो रीड करेगी तो वो तो उस उस पर करेगी ना जो आपने उसमें फिल किया है। यानी अगर आप लैंग्वेज के बेस पे आपने आपका जो मेन बुकलेट था वो मान लीजिए ए था और आपका जो लैंग्वेज का मान लीजिए सी रहा होगा, तो अगर आपने सी उसमें फिल किया है तो वो मेन जो बुकलेट कोड है वो सी पर जो है रीड करेगी। तो इस तरह से आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन दोस्तों मैं आप सभी से अभी यही कहना चाहूँगी, क्योंकि काफ़ी अभ्यर्थियों की इसको लेकर के कमेंट आए हैं, कुछ ना कुछ गलतियाँ हुई हैं।
तो आप लोग अभी जो है अपने आंसर की का वेट करिए और प्लीज़ आप लोग निगेटिव मत सोचिए, अभी जो है आपको पॉजिटिव चलना है। जिनका भी दो से तीन नंबर रुक रहा है, जिनका ज़्यादा नंबर से रुक रहा है, जैसे लग रहा है कि पाँच पाँच नंबर है, छः नंबर है, दस नंबर के आसपास है। जैसे हम बात कर लें जिनका जो जनरल वाले हैं नाइन्टी पे क्वालिफाई होता है, मान लीजिए उनका एट्टी है, एट्टी वन, एट्टी टू है, तो आप लोग के लिए दोस्तों यहाँ पे आ, हम जो है एक तरह से ये कहें कि आपको फिर से जो है ctet देने की तैयारी करनी चाहिए। और जो O B C S C S T वाले हैं जिनका एट्टी टू पर क्वालिफाई होता है, इनको अगर हम ये कहें कि इनका आ रहा है seventy one, seventy two, seventy three इस तरह से आ रहा है, तो आपको आप सबको जो है फिर से ctet next ctet की तैयारी करनी चाहिए। देखिए दोस्तों मैं ये नहीं कर रही हूँ क्योंकि एक तरह से ये कहें कि हम उल्टा सीधा बताना आप सभी के लिए ठीक नहीं है, क्योंकि अगर आप देखें तो और अदर चैनल पर आपको बताया जाएगा कि पाँच से छः नंबर बढ़ सकते हैं, छः से सात नंबर बढ़ सकते हैं, आप लोग वेट करिए। तो नहीं दोस्तों, मैं यहाँ पे जो जेन्युइन है, जो आपके सामने देखने को मिलेगा मैं वही बताऊंगी। यहाँ पे दोस्तों दो से तीन नंबर का आपको डिफरेंस देखने को मिल सकता है, मैं ये कह रही हूँ। लेकिन आप जो ज़्यादा उम्मीद लगाए हैं कि जिनका पाँच पाँच से छः, सात, आठ, दस नंबर तक इस तरह से माइनस जा रहा है, तो आप लोग से मैं यही कहूँगी कि आप लोग जो है next ctet का जो है तैयारी अपनी स्टार्ट कर लीजिए। तो दोनों लोग से मैं यही कहूँगी जिनका दो तीन नंबर से रुक रहा है दोस्तों, ऐसा लग रहा है दो तीन नंबर कम है, तो आप लोग आंसर की का वेट करिए। जिनका ज़्यादा नंबर रुक रहा है आप लोग दोस्तों next ctet का फिर भी मैं आपसे कहूँगी आपकी जो आंसर की आएगी, क्योंकि हो सकता है कि आपने मैच करने में कहीं गलती कर दी हो या फिर काफ़ी अभ्यर्थियों की जो गलतियाँ हुई हैं ओ एम आर में, तो आप उस वजह से जो है डाउट में हो। तो आप सभी जिनके ज़्यादा नंबर आ रहे हैं, जिनके कम नंबर आ रहे हैं, आप सभी से मैं कहूँगी कि आपकी जो आंसर की आएगी आप उसे एक बार ज़रूर मैच करिएगा। और उससे रिलेटेड अब अगर आपको आंसर की आएगी, मैं सब कुछ आपको डिटेल में दूंगी जब भी आंसर की आएगी, और आप उस आपको जो है उसको किस तरह से चेक करना है मैं सब कुछ बताऊंगी। उसके बाद भी आपके मन में कोई डाउट रहेगा तो आप लोग पूछ सकते हैं, मैं आपको डिटेल उन सब चीज़ों का जो भी गाइड है दोस्तों मैं अपनी तरफ से आप सभी को करती रहूँगी। तो आप ये भ्रम लेकर के अभी मत चलिए, आप लोग मेन जो है आंसर की का वेट करिए, क्योंकि आंसर की आती है तो मान लीजिए किसी क्वेश्चन पर डाउट है तो आप लोग उस पर चैलेंज भी कर सकते हैं। आप लोग अपने क्वेश्चन पेपर में देख लीजिए, जिस क्वेश्चन पे लग रहा है कि आयोग ने जो है इसमें सीबीएसई बोर्ड द्वारा जो है इसमें कुछ मिस्टेक किया गया है, क्वेश्चन में ये गलत है, तो आप उस पर जो है ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, चैलेंज कर सकते हैं, क्योंकि उसका आपको टाइम दिया जाएगा, दो से तीन दिन का आपको टाइम मिलता है क्वेश्चन पर चैलेंज करने के लिए। तो इस तरह से जब कोई बच्चा चैलेंज करेगा तो वो सभी को जो है उस क्वेश्चन पे कॉमन नंबर मिलेगा। जिनका मान लीजिए वो सही होगा तो उनका तो सही पहले से ही रहेगा, जिनका नहीं होगा तो उस पर उनका प्लस नंबर हो जाएगा। तो इस तरह से अभी आप लोग आंसर की का वेट करिए। उसके बाद दोस्तों आंसर की आने के बाद अगर कोई ऑब्जेक्शन होता है उस पर, तो उसके बाद से फिर से जो है यानी रिवाइज्ड आंसर की भी आपकी आएगी। अगर कोई ऑब्जेक्शन नहीं होगा तो वही आपकी फाइनल आंसर की होगी। तो उसके बाद डायरेक्ट जो है आपका रिजल्ट आउट कर दिया जाएगा और आपका रिजल्ट जो है दोस्तों बीस सितंबर तक देखने को मिल जाएगा।
दूसरी बात, यहाँ पे काफ़ी अभ्यर्थियों के कमेंट आ रहे थे कि मैम नेक्स्ट ctet का जो एग्ज़ाम होगा वो ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। दोस्तों देखिए, जैसा कि पहले तो आपने देखा है कि ऑफलाइन ही एग्ज़ाम हुआ है 2019-20 तक, 2021 में 2022 में जो आपका एग्ज़ाम हुआ है वो ऑनलाइन हुआ है। ऐसे में जो है सीबीएसई बोर्ड को इसको लेकर के सब कुछ मैनेज कर पाना थोड़ा मुश्किल था कि यहाँ पे 23-24 शिफ्टों का पेपर उन्हें बनाना पड़ता था, सब पेपर अलग-अलग, लैंग्वेज के सारे पेपर अलग-अलग, तो इस तरह से उनको मैनेज करने में काफ़ी टाइम लगता था सब चीज़ों को लेकर के। इसलिए सीबीएसई बोर्ड ने डिसाइड किया और आपने देखा होगा कि ऑनलाइन एग्जाम में पेपर लीक वाले मैटर जो है काफ़ी देखने को मिले कि यहाँ जो है पेपर लीक हुआ, कंप्यूटर में जो अभ्यर्थी पेपर देने जा रहे हैं उनका पेपर कहीं और से सॉल्व हो जा रहा है, तो इस तरह के जो है देखने को मिले थे। इस वजह से जो है फिर से ऑफलाइन किया गया है और दोस्तों अब ये जो है ऑफलाइन ही आपको देखने को मिलेगा और आपका ये एग्ज़ाम जो है दिसंबर में देखने को मिलेगा। तो जिनका ज़्यादा नंबर से रुका हुआ है दोस्तों, आपसे मैं यही कहूँगी कि आप लोग नए ctet की तैयारी करिए। और आपको ये लग रहा होगा कि लास्ट में हम लोग जो है अब तो इस वाले एग्ज़ाम में यानी जो 20 अगस्त को आपने एग्ज़ाम दिया है इसमें तो हमने कुछ ना कुछ पढ़ा ही है, लास्ट में अगर एक महीने या 10 दिन 20 दिन पढ़ लेंगे तो हम लोग का क्वालिफाई हो जाएगा आराम से। तो दोस्तों आप इस भ्रम में भी मत रहिएगा, क्योंकि ctet का जो लेवल है अब धीरे धीरे हाई हो रहा है, जैसा कि कंपटीशन बढ़ रहा है। तो आप पिछला लेकर के मत चलिए कि पिछला जो पूछा है उसी तरह पूछेगा हम कर लेंगे आराम से, नहीं, आपको जब तक आप अच्छे से पढ़ेंगे। काफ़ी अभ्यर्थी इस डाउट में रहते हैं कि हाँ लास्ट में जो मैराथन मिलता है काफ़ी जो है चैनल वाले कोचिंग वाले देते हैं, तो दो घंटे तीन घंटा मैराथन देख के आपके जो है पेपर निकल सकते हैं। दोस्तों देखिए मैराथन जो दिया जाता है ना वो आपको उस उसी के लिए हेल्प करता है, जैसा कि मैं भी दी हूँ सभी सब्जेक्ट का, मैं आपको बता दूँ वो मैराथन उन्हीं अभ्यर्थियों के लिए जो है एक अच्छा साबित हो सकता है जो पहले से स्टडी किए होंगे, क्योंकि जो मैराथन होता है ना दोस्तों आपका वो रिवीजन होता है जो आपने पिछला जितना पढ़ा है तीन महीने चार महीने से, तो आप जब अभी से नहीं तैयारी स्टार्ट करेंगे तो फिर लास्ट में वही होगा। देखिए जो अभ्यर्थी कंटिन्यू लगे हुए थे दिसंबर के बाद से कि हाँ आ, हमारा जो एग्ज़ाम है, तो वो जो अभ्यर्थी लगे हुए थे उनको जो है कोई डाउट नहीं है, किसी चीज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो अच्छे से जो हंड्रेड प्लस पे चल रहे हैं। काफ़ी अभ्यर्थियों से मेरा कॉन्टेक्ट है और जिनकी जिनको ये लग रहा था कि हम आराम से कर लेंगे, अपना जो है थोड़ा बहुत यूज़ करेंगे, दस दिन बीस दिन पढ़ लेंगे हो जाएगा, तो वही अभ्यर्थी जो है इन सब चीज़ों से पीछे रह जाते हैं। इसमें काफ़ी अभ्यर्थी जो है न जानकारी की वजह से, जैसे उनको पता नहीं होता है कि हाँ क्या चीज़ें कैसे, जैसे ओ एम आर में काफ़ी गलतियाँ, क्वेश्चन करके सब कुछ आते हुए आपको सब कुछ आ रहा है लेकिन ओ एम आर शीट में आपने गलतियाँ कर दी हैं। तो दोस्तों आपको सब कुछ का ऐसा नहीं है कि आप पेपर देने जा रहे हैं तो सिर्फ आपको पूरा सिलेबस पढ़ना है, पूरा सिलेबस पढ़ के सब कुछ पढ़ लें आप। दोस्तों अगर आप सब कुछ पढ़ लेते हैं, अगर आपने प्रैक्टिस नहीं की, आपको पता नहीं है क्वेश्चन किस तरह से पूछेगा, तो आप नहीं कर पाएंगे। तो आपको पढ़ने के साथ साथ हर एक चीज़ का जो है एक तरह से कहें गाइड गाइडेंस मिलना चाहिए, जो कि मैं आप सभी को हमेशा जो है दोस्तों गाइड करती रहती हूँ। तो आप लोग जो है हर चीज़ को लेकर के चलिए, सिलेबस क्या है, सिलेबस आपने देख लिया, उस पर क्या क्या टॉपिक है, कहाँ से क्वेश्चन जो है ctet बार बार उठा रहा है, ये जानना आपको बेहद ज़रूरी है, किस तरह के क्वेश्चन पूछ रहा है ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो आप इस तरह से जब पढ़ाई करेंगे ना तो आपको दोस्तों यहाँ पे क्वालिफाई करने से कोई रोक नहीं पाएगा।
और दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको सब कुछ जो है इसके बारे में डिटेल बताऊंगी कि अगर जो अभ्यर्थी, क्योंकि काफ़ी अभ्यर्थी जो है आवेदन ही नहीं किए, लाखों ऐसे अभ्यर्थी हैं जो सीटेट अगस्त के लिए आवेदन ही नहीं किए। क्यों? क्योंकि जब आपका आवेदन हो रहा था तो वो ऑनलाइन बेस पे हो रहा था और जैसा कि आपने सेंटर देखा कि पहले आओ पहले पाओ वाला रूल था, तो ऐसे में काफ़ी अभ्यर्थी जिनको दूर सेंटर देखने को मिल रहा था उन्होंने अप्लाई ही नहीं किया। तो ऐसे अभ्यर्थियों के भी कमेंट आ रहे हैं कि मैम जो है ctet exam kab hoga, कैसे हम लोग प्रिपरेशन करें। तो दोस्तों मैं आप सभी को गाइड करती रहूँगी। नेक्स्ट वीडियो में इससे रिलेटेड मैं पूरी जानकारी दूंगी, तो आप लोग उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों आपसे, आप सबसे मैं फिर से एक बार यही कहना चाहूँगी, जिन अभ्यर्थियों के नंबर 2 से 3 नंबर से रुक रहे हैं दोस्तों आप लोग निराश मत होइए, अभी आंसर की का वेट कर लीजिए और आंसर की आएगी तो आप लोग अच्छे से मैच करिएगा, उसके बाद ही जो है अपना सब कुछ काउंट करके क्लियर करिएगा, ठीक है। और जिनका ज़्यादा नंबर से है, जैसा कि मैंने बता दिया है, जिनका ज़्यादा नंबर से लग रहा है, जैसे 10 नंबर है, 8 नंबर है, 7 नंबर है, तो आप लोग next ctet का तैयारी अपनी शुरू कर दीजिए। तो दोस्तों ये थी इससे रिलेटेड पूरी जानकारी। I hope कि आप सभी को ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी, और लगी होगी तो आप लोग जो है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि हर अभ्यर्थी तक जो है सही जानकारी पहुँच सके। Thank you. Next मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.